तो दोस्तों यही वो Indicator जो तो आपको ये बताएगा कि किस जगह पे आप Trap हो सकते हो। आप दोस्तों अगर ये चीज को पहले ही जान लोगे तो आप यहाँ पे Trap होने से बच जाओगे और आपका एसएल हिट नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखो कि सही एंट्री लेने के लिए आपको ये चीज मालूम होना चाहिए कि ट्रैपिंग में आपको नहीं फंसना है। तो ये Indicator दोस्तों किस तरीके से यूज करना है वो मैं आपको बताता हूं। आरएसआई Indicator इसका नाम है। अब दोस्तों आप बोल रहे होगे कि यहाँ पे बहुत सारे यूट्यूबर ने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक मिनट आपको बता दूं, वो सिर्फ बाई और सेल इसके बेस पे कैसे करने वो बताया। मैं यहाँ पे दोस्तों आपको बाई और सेल कैसे करने ये तो बताऊंगा ही, लेकिन इसमें Trap से कैसे बचोगे ये भी ये Indicator शो करता है, उसके बारे में भी दोस्तों आपको बताऊंगा। बहुत ही जेन्युइन न्यूज है, तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना। अब दोस्तों फटाफट टॉपिक के ऊपर चलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देखो कि यहाँ पे मार्केट के अंदर सबसे पहले Indicator को यूज करने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा, आरएसआई Indicator है 20 का यहाँ पे दोस्तों मैंने लेंथ है। अब दोस्तों यहाँ पे डिफॉल्ट से आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे सेटिंग करनी पड़ेगी। मैं सेटिंग आपको जाकर दिखा देता हूँ, आप बस स्क्रीनशॉट ले लेना और आपको एंड्रॉइड पे भी ये मिल जाएगा Indicator और दोस्तों आपके जो है ये पीसी पे भी मिल जाएगा। सबसे पहले आरएसआई लेंथ को आपको 14 ये डिफॉल्ट में रहेगा, आपको 20 कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, नीचे भी एमए लेंथ को यहाँ पे 20 कर लेना, ठीक है। डिफॉल्ट में 14 रहता है, 14 से आपको 20 कर लेना, ठीक है। अब दोस्तों देखो कि यहाँ पे स्टाइल पे आ जाना है सेकंड नंबर पे। यहाँ पे आरएसआई का दोस्तों मैंने यहाँ पे कलर चेंज किया है जो ब्लैक कलर का है, और दोस्तों यहाँ पे एमए का कलर चेंज किया है जो ब्लू कलर का है। ये इसलिए क्या होता है कि आपको दोस्तों स्क्रीन पर अच्छे से विजिबल हो पाए, अच्छे से लोगों को एक्सप्लेनेशन मिल पाए, ठीक है। आप नहीं करोगे तो भी चलेगा। अब दोस्तों देखो कि इसको यूज कैसे करना है। सबसे पहले देखो कि मार्केट में दोस्तों यहाँ पे देखो कि ये वाला Indicator में यहाँ पे दो यहाँ पे प्राइस हो रहा है, एक 54.24 का लेवल और दोस्तों जस्ट उसके ऊपर में 57.52 का लेवल। ये ऊपर वाला लेवल दोस्तों ये ब्लैक कलर की लाइन को शो कर रहा है, डोनेट कर रहा है, और दोस्तों यहाँ पे जो ये डिफाइन कर रहा है 54.24 का लेवल, ये ब्लू कलर की लाइन को। अब दोस्तों देखो कि यहाँ पे एक बीच में डॉटेड लाइन आपको दिख रहा होगा, जब ध्यान से देखोगे तो आपको मालूम पड़ेगा बीच में ये डॉटेड लाइन दिख रहा होगा। अब दोस्तों देखो ये डॉटेड लाइन बहुत ही कमाल का लाइन है, यही आपको दोस्तों बताएगा कि किस जगह पे आप जो है Trap होने से बच सकते हो, ठीक है। मार्केट में ट्रैपिंग से ऑपरेटर जो Trap करते हैं ना रिटेलर को, उस Trap की बात कर रहा हूं, उससे कैसे आप बच सकते हो। सबसे पहले देखोगे मार्केट यहाँ पे फॉल हुआ, देखो वीडियो को एंड तक देखोगे तब आपको क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पे मार्केट में देखो यहाँ पे नीचे की तरफ फॉल मिला, यहाँ से फॉल मिला, फटाफट ये Indicator इतने देर में एनालिसिस किया और दोस्तों ये वाले लेवल को जब ये जो डॉटेड लाइन आपको बीच में दिख रही है, इसके नीचे जब मार्केट गया ना, मतलब ये जो ब्लैक कलर की लाइन गई, जो ये Indicator गया, तो दोस्तों यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मिल गया कि आपको यहाँ पे पुट साइड को बाई करना है। जैसे ही नीचे आपका गया यहाँ पे आप पुट साइड को बाई कर लोगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे होल्ड कब तक करना है, तो देखो यहाँ पे मार्केट देखो ये सबसे पहले Indicator एनालिसिस किया इतने दूर में, मार्केट जब नीचे आया ना तो इतने देर में ये एनालिसिस किया और यहाँ पे मार्केट यहाँ पे मतलब ये जो लाइन है इसको ब्रेक करके नीचे आ गया और यहाँ पे आपने यहाँ कहीं की आपकी बाइंग रहेगी। और अब दोस्तों देखो आपको निकलना कहाँ था, एग्जिट कहाँ मारना था, तो मार्केट तो दोस्तों यहाँ तक गया है, लेकिन गाइस यहाँ पे ये जो लाइन आपको दिख रहा है ना, ये नीचे वाला लाइन, यहाँ पे दोस्तों ये जो नीचे वाली लाइन है ना, यहाँ पे जैसे ही टच होता है आपको यहाँ पे दोस्तों एग्जिट मार लेना है। क्यों एग्जिट यहाँ पे मार लेना है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे टच तभी हुआ है जब ये दोस्तों आखिरी पॉइंट इसको मिला है। अब दोस्तों देखो ये मतलब ये Indicator इंडिकेट ये कर लिया था, ये पूरा इन्फॉर्मेशन निकाल लिया था कि मार्केट यहाँ तक ही जाएगा, उससे थोड़ा और नीचे गया। हालांकि दोस्तों यहाँ पे आपको और अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन ज्यादा लालच में आपको नहीं पड़ना है, आपको बस इसको टच होते ही यहाँ पे एग्जिट मार लेना, ठीक है। अब दोस्तों एक चीज और बता दूं, आपको वापस से बाई कब करना है। अगर दोस्तों आप समझ रहे हो कि इस जगह पे आया, यहाँ पे आप कॉल बाई करना है, इस जगह पे आया, अब दोस्तों यहाँ पे कॉल बाई करना, तो दोस्तों ऐसा नहीं करना, इसको अवॉइड करना है। क्यों अवॉइड करना है? क्योंकि वापस इस वाले लेवल को आप देखो, ये जो बीच में डॉटेड डॉटेड लाइन है ना, इस वाले लेवल को ब्रेक होना चाहिए, इस वाले लेवल के ऊपर जाना चाहिए ये ब्लैक कलर की लाइन, तभी दोस्तों आपको यहाँ पे कॉल को बाई करना है, ठीक है। सी बाई तभी आपको करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे यहाँ तक गया, लेकिन वहां से नीचे आ गया, ये ऊपर की साइड इसको ब्रेक नहीं किया, तो डॉटेड लाइन को पार नहीं किया, तो आप बाई नहीं करोगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखो यही वो जगह है जहां पे बता दिया कि यहाँ पे आप Trap हो सकते हो। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको प्रीवियस डे का ही यहाँ पे एग्जांपल दिखा रहा हूं। अगर आप दोस्तों अपने चार्ट पे अभी जाके इसको प्लॉट कर लेते हो ना, तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये Indicator जो है ना किस तरीके से पिछले कुछ ग्राफ में भी आपको इस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाया है, ठीक है। देखो कि किस तरीके से यहाँ पे गया, वापस से नीचे आया और इस वाले लेवल को पार नहीं किया। आपको यहाँ पे पूरा अवॉइड करना, देखो आपको मालूम पड़ गया वो यहाँ पे Trap है। जितने लोग यहाँ बाई किए होंगे, यहाँ कहीं का एसएल लगाए होंगे, उन सबका दोस्तों इस जगह पे एसएल हिट हो गया होगा, यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान हुआ होगा, ठीक है। अब दोस्तों मार्केट वापस से यहाँ पे देखो कि इस जगह पे ये ऊपर की साइड गया, फिर नीचे गया, इस वाले लेवल को पार नहीं किया है। और दोस्तों ये वाले लेवल को पार कब किया है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देखो इस वाले जगह पे ये डॉट को जैसे ही पार किया इस वाले जगह पे आपको यहाँ पे तुरंत बाई करनी थी, ये डॉट को देख के बाई करनी थी। ये डॉट को जैसे ही पार किया ना, निफ्टी फिफ्टी का ये सॉरी ये Indicator जैसे ही पार किया इस डॉट को ना, आप किसी भी इंडेक्स के ऊपर देख रहे हो, देखो ये Indicator का ये खास बात है, किसी भी इंडेक्स के ऊपर, किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर अगर आप इसको ट्रेड में शामिल करते हो सेटअप पे, तो आपको ये यूजफुल रहेगा। यहाँ पे आप देखो तो बहुत से लोग ये भी बोल रहे हो, बोलते हैं, कमेंट करते हैं कि यार लाइव मार्केट में समझाओ, लाइव मार्केट में समझाओ तब तुमको मालूम पड़ेगा, तुम लोग लाइव मार्केट में नहीं समझाते हो, ऐसे तो कोई भी ज्ञान है। तो यार देखो ये मैं गाइड बहुत ही बेस्ट कर रहा हूँ यार, अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कर रहा हूँ, हर तरीके से बचा, बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। इसको सीखो और समझो, कंफर्म ये वर्क करेगा, मैं बोल रहा हूँ। ये वाले लेवल को दोस्तों जैसे ही ब्रेक किया ना, देखो यहाँ अगर आप बाई किए होते तो अपसाइड के लिए आपको अच्छा खासा यहाँ तक प्रॉफिट देखने को मिलता है, यहाँ से ऊपर अच्छा खासा गया था ये, ठीक है। और आपको सेल कहाँ करना था, वापस जब यहाँ पे इस वाले लेवल पे आया तब आपको सेल कर देना था, तो कोई भी टेंशन यहाँ पे नहीं होती, अच्छा खासा प्रॉफिट लेके आप निकल चुके होते। तो दोस्तों इस तरीके से देखो यहाँ पे इसने एक बार Trap होने से बचाया, देखो यहाँ पे Trap होने से बचाया, ठीक है। मार्केट ऊपर जा रहा है, अब बहुत सारे जैसे ईएमए का यूज करते हैं ना, तो ईएमए इसके नीचे रहता है, बहुत से लोग बाई कर लेते हैं, उसका एसएल हिट हो जाता है। यहाँ पे देखो ये वाले कैंडल, बड़ी वाली कैंडल हिट कर देती, लेकिन यहाँ पे ये पहले इंडिकेट कर दिया कि ये एक Trap हो सकता है। तो दोस्तों इस चीज को हमेशा याद ध्यान रखना कि ट्रैपिंग के लिए दोस्तों ये Indicator बहुत ज्यादा यूज करेगा आपको, जहां से आपको Trap से बचने को मिलेगा।
और एक चीज बता दूं, कभी भी आप कोई भी Indicator को यूज करो, भले मेरे बताए गए Indicator हो या किसी और के, आपको प्राइस एक्शन को मस्ट दोस्तों शामिल करना अपने सेटअप के ऊपर, क्योंकि तो प्राइस एक्शन वो चीज है ना, अगर आप उसको सीख लेते हो, प्राइस एक्शन को यूज करते हो ना, तो कभी भी आपका लॉस नहीं होगा, हमेशा प्रॉफिट होगा, चाहे वो दस रुपए का हो या बीस रुपए का हो या फिर बीस हजार का हो, ठीक है। तो I hope इस वीडियो आपको पसंद है, वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और दोस्तों अगर इसी तरह का कंटेंट देखते रहना है तो वीडियो को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना। और दोस्तों एक चीज आपको बता दूं, अगर आपको option trading basic to advance सीखना है ना, तो आपको क्या करना है, आपको मेरे चैनल पर जाना है, आपको मेरे चैनल के ऊपर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आपको उसको जाके बेसिक टू एडवांस का प्लेलिस्ट दस से पंद्रह वीडियो आपको पूरा वॉच करना है, आप दोस्तों अच्छा खासा यहाँ पे trading सीख जाओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक जरूर कर ले।